भारत सरकार द्वारा पारित नए कानून, केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा नए कानून एवं नई योजनाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Amit Kushwaha, A to Z Jano channel में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि भारत सरकार ने भूमापन विधि का नया कानून जो बनाया है वह क्या है और वह भूमापन विधि कैसे काम करती है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आप मेरे वीडियो और चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल कलर की बटन जो बनी हुई है उसको दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई सी नई वीडियो और नया से नया अपडेट, नई सी नई जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो आइए जानते हैं कि भूमापन विधि क्या है और नए इस कानून में कैसे लागू हुई। जैसा कि आप देख रहे हैं, नए कानून भूमापन विधि और उसके तत्व, अंग्रेजी नाम भी सामने आपके लिखा हुआ है, जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि 12 इंच बराबर एक फुट, तीन फीट मतलब एक गज, पाँच सही एक बटा दो गज का मतलब एक पोल, और 40 पोल बराबर एक फरलांग, आठ फरलांग मतलब एक मील, और तीन मील बराबर एक लीग, चार पोल बराबर एक गटरी गजीब जरीब। अब आप इसका मैट्रिक नाम भी देख सकते हैं जो कुछ इस तरीके है। दस मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर बराबर एक डेसीमीटर, दस डेसीमीटर बराबर एक मीटर, दस मीटर बराबर एक डेकामीटर, दस डेकामीटर बराबर एक हेक्टामीटर, दस हेक्टामीटर बराबर एक किलोमीटर, एक किलोमीटर बराबर पाँच फरलांग। अब इसमें आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप मैट्रिक वर्ग नाप क्या है और ये कैसे होती है। सौ वर्ग मीटर का बराबर है कि एक एयर। भारतीय भूमाप जो कि कड़ी की जो लिंक बराबर होती है वह दस कड़ी बराबर एक गट्ठा, बीस गट्ठा बराबर एक गजीब जरीब, और एक गट्ठा बराबर आठ सही एक बटा चार फीट, छः सौ चालीस गट्ठा बराबर एक मील, एक गट्ठा सॉरी दो गट्ठा बराबर दो पोल बराबर इक्यावन बटे एक गज, अस्सी गट्ठा बराबर एक फरलांग, एक जरीब बराबर एक सौ पैंसठ फीट। ये है नए कानून के भूमापन विधि का जो नया तत्व लागू हुआ है वो कुछ इस तरीके है। आप देख रहे हैं कि आपके सामने मैं पूरी किताब को रिकॉर्ड कर रहा हूं और पढ़ के बता रहा हूं। अगर आप ना जानते हो तो मेरी वीडियो को देखकर सीख लीजिए। और मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके comment बॉक्स में बता ज़रूर दीजिएगा यह वीडियो आपको कैसी लगी। मैं नई से नई वीडियो, नई से नई जानकारियाँ आप तक लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।